हेलो इस्टुडेंट्स मैं क्रश्न पाल सिंग सहय काचारे भूगोल आज पुन्हें आपके सामने उपस्तित हूँ एक नए वीडियो के साथ और आज हम अपने इस वीडियो में बात करेंगे पवन के निच्छे पात्मक इस्तल रूपों की इससे पहले वीडियो में हमने द्वारा कौन-कौन से प्रकार के इस तल रूपों का निर्माण करता है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले हम जानते हैं पवन के निच्छेपन प्रिकिरिया के बारे में सामाने परच है तो पवन अपनी अपवाहन प्रिकिरिया के द्वारा चटानों के ढीले कड़ों को अपने साथ उड़ा करके ले जाता है और जब पवन का बेग मंद पड़ जाता है या फिर पवन के मार्ग में कोई अवरोध आ जाता है तो उससे टकरा करके उसके साथ उड़ने वाले जो धूल के कण हैं जो रेत मिटी के कण हैं वो निच्छेपित होने लगते हैं वो मलवा जमा होने लगता है और उस मलवे के उ का निर्माड होता है और इस प्रकार के भुद्रस्यों को पवन के निच्छे पात्मक भुद्रस्य या निच्छे पात्मक के नाम से जाना जाता है और ये निच्छे पात्म के स्थल रूप कई प्रकार के हैं जिनका बर्डन हम आगे करेंगे तो चलिए अब हम बात करते हैं पवन के निच्छे पात्म के स्थल रूपों की तो सबसे पहला और सबसे महत्मून जो निच्छे पात्म के स्थल रूप है पवन का वो है बालू का इस्टूप जो कि रेगिस्तानी प्रदेसों की एक बहुती महत्पूर्ण बिसेस्ता है और रेगिस्तानी प्रदेसों में पवन के द्वारा ओडाई जाने वाले धूल के एक जगे पर एकटा होने से या निच्छेपित होने से जगे जगे इस प्रकार के रेत के धेर या टीले बन जाते हैं और उन रेत के धेर या टीलों को ही बालू का इस्तूप के नाम से जाना जाता है और बालू का इस्तूप एक इस प्रकार का भुदरत से है जो निरंतर गति पहिला होने की वज़े से पवन के द्वारा आसानी से इधर उदर उड़ा लिया जाता है और इधर उदर परवहित करने की वज़े से बालुका इस्थूपों की इस्तिती और इस्थान बदलते रहते हैं यही कारण है कि बालुका इस्थूप इस्थान अंतरन सील होते हैं या गतिशील प्रिकिर्टी के होते हैं तो अब हम बाल का इस्टूपों की बात करें तो बाल का इस्टूपों को उनकी दिशा के आधार पर कि बाल का इस्टूपों को निर्माण पवन के अनुरूप किस दिशा में हुआ है उस आधार पर बालु का स्टूपों को मुख्य रूप से दो वर्गों में बिभाजित किया जाता है एक है अनुधहरे बालु का स्टूप और दूसरा है अनुप्रस्त बालु का स्टूप जैसा की नीचे स्लाइड में आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर लिखा हुआ है अनुधहरे बालु का स्टूप और अनुधहरे बालु का स्टूप ये इस प्रकार के बालु का स्टूप हैं जिनका निर्माण पवन की दिशा के अनुवर्ती होता है अर्थात जिस दिसा में पवन बह रही है यदि बालू के निच्छेपन से बने हुए बालू का इस्तूप भी पवन की दिसा में ही लंबे आकार में जमते हैं लंबे आकार में बनते हैं तो इस प्रकार के अनुवर्ती बालू का इस्तूपों को अनुधहरे बालू का इस्तू पवन की दिसा में होती है दूसरी हम बात करें अनुप्रस्त वालुका इस्तूपों की और दूसरा अनुप्रस्त वालुका इस्तूप अनुप्रस्त का मतलब होता है आड़े अर्थात ये वालुका इस्तूप पवन की दिसा के समकौन इस्तिती में बनते हैं या पवन की दिस पवन के साथ ओड़ने वाली जो दूल है वो एक साथ निच्छेपद हो जाती है और पवन की दिसा के आड़े प्रति रूप में बालुका इस्थूपों का निर्माण हो जाता है और इस प्रकार के आड़े प्रति रूप में बने हुए जो बालुका इस्थूप है वो प्रक्रिया से बनता है वो है बर्खान और बर्खान के बारे में आपने सभी ने सुना होगा तो बर्खान रेगिस्तान के सबसे अधिक गतिसील वालु का इस्थूप होते हैं और गतिसील था अधिक होने की वज़े से ही ये रेगिस्तान के प्रसार के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार होते हैं, हलांकि बर्खान जो हैं, वो अनुप्रस्त प्रकार के ही वालो का इस्थूप हैं, जो हमने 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 वालो का इस्थूप और बर्खान जो वालो का इस्तूप हैं वो अर्ध चंद्राकार आकरती के वालो का इस्तूप हैं जिनका पवन के सम्मुख जो ढाल है जिधर से पवन आ रही है उस तरफ का जो ढाल होता है वो उत्तल होता है तथा धीमा होता है जबकि पवन बिमुख भाग का जो ढाल है वो अवतल प्रकार का तथा अपेख्छाकरत तीब्र होता है तथा इन बर्खान प्रकार के बालुकाइस्थूपों का जो अन्तिम चोर है वो दो नौकों के रूप में पवन की दिसाम में निकला हुई रहता है और था जिधर की और पवन जा रही है उस दिसाम में इस बालुका इस्तूप के दो सींग के रूप में या दो नौक के रूप में उसके दो छोर आगे की और काफी लंबाई में निकले हुए रहते हैं और इस प्रकार के बिसेस आकरती वाले जो वाल का इस्तूप होते हैं इनको बर्खान के नाम से जाना जाता है तो ये बर्खान और ये अत्यदिक गतिसील होते हैं क्योंकि पवन के द्वारा सम्मुख धाल से रेत को बिमुख धाल पर इस्थानांतरित किया जाता रहता है और अगला प्रमुक स्थल रूप है और्मिकाह जब मंद गति से बहने वाली जो पवन है वो अपनी गति के द्वरा रेत में लहरों का निर्माट कर देती है और दूर से देखने पर ऐसा लगता है जैसे सागर की लहरें दिखाई पड़ती है तो उसी तरीके से रेगिस्तानी प्रदेश में भी रेत की लहरों का निर्माण हो जाता है और इस प्रकार की जो इस्थलाकरती बनती है उसे उर्मिका के नाम से जाना जाता है जैसा कि आप नीचे चित्र में देख रहे होंगे तो रेगिस्तानी प्रदेश में ये बिस्तरत जो रेत के चित्र हैं और बिस्तरत रेत के चित्र में बहती हुई पबंड के द्वारा इस प्रकार की लेहरों जैसी आकरती का निर्माण हो जाता है और इसी प्रकार की लेहर न निच्छेपद स्थल रूप है लोयस और लोयस पबन के द्वारा निच्छेपद से बना हुआ काफी महत्पूर इस्थल रूप है और लोयस का निर्माड उस इस्तितिम होता है जब पबन अपने साथ उड़ाकर लाए गए धूल कड़ों को रेत के कड़ों को मरशतली प्रद प्रदेशों से दूरस्त प्रदेशों में जमने लगते हैं या दूरस्त प्रदेश में उनका निच्छेपन होने लगता है और इस प्रकार उस महीन कड़ों के जमने से बने हुए जो बिस्तरत मैदान है वो लोयस के मैदान के नाम से जाने जाते हैं और चूंकि लोयस का निर चीन के लोयस प्रदेश में पाया जाता है इसी कारण से इस प्रकार के निच्छेपणों को बिस्व के बिभिन अलग-अलग इलाकों में लोयस के मैदान के नाम से भी जाना जाता है तो इस प्रकार से ये जो हैं पवन के द्वारा निच्छेपण से बनने वाली बिभिन प्र करें धन्यवाद